नमस्कार दोस्तों सुगत आपका इस्टेडी पॉरा देखिए कोई भी आपका फीडबेक है कोई सजेसिंगे तुरंद वीडियो में कमेंट करके जरूर रता है अब चलगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को त नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है इस्टेडी फार इंजाम में दोस्तों यह यूपी टेपले से लेकपाल के सामान अध्यान सेरीच का 21 वीडियो है इससे पहले 20 वीडियो आचुकी है और इसका जो लिंक है इसी वीडियो डिस्टेश में बाक्ष में डाल दिया आप लोग उसे भी देख सकते हैं वीडियो शुरू करने इस पहले आप बताना चाहता हूं हमारी कई पेड़ गूर्प चलते हैं अगर आप इन पेड़ गूर्प को लेना चाहते हैं तो दिये गए नंबर पे कॉल का जनका ही प्राथ कर सकते हैं तो दोस्तों देखते हैं आज का पहरा प्रसम लोग परेटन मंत्राले के स्वदेश दर्शन योजना के लिए बजट 2022-23 में अनुमानित बजट कितना आवंटित किया गया है इसके लिए 4 आपसन दिया गया आप लोग आपसन पढ़ लीजिए इसका जो सही आंसर है वो आपसन से 1181.30 करूर पे स्वदेश दर्शन योजना के परेटन मंत्राले को कुल 2400 करूर पे आवंटित किया गया है बजट 2022-23 में और पीछले बजट से 18.42 प्रसर ज्यादा है और स्वदेश दर्शन योजना जो है वह परेटन मंत्राले ने वर्ष 2014-15 में शुरूप किया था इसको आपनोग नोट कर लेजेगा इसका जो आपस गय से जलवाई परेटन से या जल प्रदूसर से तो इसका जो सही अंसर है वह उप्सन से जलवाई परेटन समझनी थे क्योटो प्रोटोकाल और यह एक अंतराष्टी संदी है और इसे वर्ष 1990 में अपनाय गय था और यह प्रभावी वर्ष 2005 से हुए था तो इसका जो आप आइरन, लेड, मेथेन या नाइटरेट तो इसका जो सही अंसर है वह आपसंडी नाइटरेट की अधिता कारण ब्लू बेबी सिंड्रूम होता है और इससे जो सरीर है वह नीलब पढ़ जाता है तो इसका जो आपसंडी है वह सही है आईते हैं अगला प्रसम लो वर्तमान म नाटो के कुल कितने सदसे देश हैं 22, 25, 28 या 30 तो इसका जो सही अंसर है वह आपसंडी वर्तमान में नाटो के कुल 30 सदसे हैं और नाटो की जो अस्थापना है वह वर्स 1949 में इसकी अस्थापना होई थी और इसका जो मुख्याला है वह बेल्जियम के रादानी ब्रूसेल में इसका मुख्याला है और इसमें 28 जो देश हैं वह यूरोपी देश हैं और दो उत्तरी अमिर्की देश हैं और इसका जो अंतिम सदसे देश बना था वह दच्छली मेसु डोनिया बना था और यह वर्स 2020 में जो है नाटो का सदसे बना था आयते हैं अगला प्रस्म लोग बीसमा सार्क सम्मिलन जो वर्स 2022 में होगा यह किस देश में आयतो होगा बारत स्रेलंका पाकिस्तान या अफगानिस्तान तो यह आपके पाकिस्तान में आयतो होगा इसका जो अप्सन सी है वह सही है सारक के जो अस्तापना है वह वर्ष दिशमर शेमर न्यस्तापने में इसकी अस्तापना होई थी धाक़में और सारक के कुल यह वर्ष 25 पाकिस्तान बांगला देस नेपाल भूतान माज़िव, स्रीलंका और अफगानिस्तान सामिल है और सार्क में जो है अफगानिस्तान वर्स 2007 में सामील हुआ मकाल हो सकता इसके उपर एक डिटेल वीडियो बनाँगा आप लोग उससे जलू देखिएगा जिसमें आपको मैप की साहता से सब कुछ अच्छे समझाए जाएगा आएते हैं अगला प्रासम लो तेंदूलकर समित का गठन किसके लिए किया गया था गरीबी आकलन, बैंकिंग सुधार, कर सुधार या विदेश ब्यापार के लिए तो इसका जो सही आंसर है वो अप्शन A गरीबी आकलन के लिए तेंदूलकर समित का गठन किया गया था और इस समित का जो गठन किया गया था वो वर्स 2005 में गठन किया गया था और तेंदुलकर समित ने जो रिपोर्ट समित की थी वो वर्स 2009 में रिपोर्ट समित की थी और इस रिपोर्ट के अंसार भारत में 21.9 परिसत आवारी जो है वो गरीबी रेकासते नीचे जीवन जीती है आयते हैं अगला प्रस्म लो, भारत में सबसे कम जनसंख्या वाला राज कौन सा है, सिक्किम, केरल, नागलान या मडिपूर, तो इसका जो सही अंसर है, वो है option, ए, भारत में जो है, सबसे कम जनसंख्या वाला जो राज है, वो है आपका सिक्किम है, और यहां के जापकुल सिराज के सबसे अधिक समय तक मुखमंत्री बने रहने का जो है रिकार्ड इनकी नाम है, और वरतमान में सिक्किम के जो मुखमंत्री है, वो प्रेम सिंग तमांग जी है, आयते हैं अगला प्रस्म लो, भारत सरकार ने किस वर्स में 14 प्रमुख नीजी बैंकों का राष्ट किया गया था, और उस समय भारत के जो प्रधान मंत्री थी, वो बणकर इंद्रा गांधी जी थी, तो इसका जो ओप्रस ही है, वो सही है, बीडियो में जो भी प्रस्म आप लोगे से पूचा एता है, उसका उत्तर देनी कोशित किया करीए आप लोग, अगर उत्तर में कोई करेक्शन करने ही जरूरत पड़े गए तो मैं आप लोग को उसको बताता रहूंगा तो देखते हैं प्रस्टनम लोग राज विधान परशत का प्रावधान भारती सम्विधान के किस अनुचेद में रखा गया है आर्टिकल 71 आर्टिकल 172 या आर्टिकल 173 तो इसका जो सही प्रदेश्ट बिहार आंद्र प्रदेश्ट तेलंगाना महराष्ट और करनाटक सामिल हैं अगला प्रस्टन लोग अकबर की वीजियो का सही कालन करम आपको पहचानना है इसके लिए चार अप्संदिया गया आप लोग अप्संद पर लीजिए अकबर ने काबूल पर पर चान-बे में अकबर निया प्रदीन फिर है अगरा प्रतान लोग कि पुंत नांवर्स का जो पहला मेना होता है वह आपका चेतर होता है आप लोग अंति महीने का नाम कमेंड बाक्स में बताईएगा हिंदू नववर्स का आयते हैं अगला प्रस्म लोग मानव में ताबे के अरिक्ता से कौन से बिमारी होती है इसके लिए चारा अप्षन दिया गया है आप लोग अप्षन पढ़ लिजे मनुस से में ताबे के अरिक्ता होती है तो आपको विल्सन नाम के बिमारी होती है तो इसका जो आप्षन सी है वह सही है और यह एक अनुवानसिक बिमारी है विल्सन और सरीर में जब ताबे के अरिक्ता हो जाती है तो यह यक्रित आँख और मस्तिस को प्रभावित करता है त प्रिंवर्खट में से किस अमलका उपयोग सोने और चांदी के सुधी करण में किया जाता है यह C-E-L, H-N3, H2-H4 यह CH3-CoH त्रीज का जो सही अंसर है वह बी नाइट्रिक अमलका उपयोग किया जाता है सोने और चांदी के सुधी करण में और यह है आपका acetic अमलका सूत्र है CH3, COH और यह है आपका sulfuric अमलका है और यह है hydrochloric अमलका है आएते हैं अगला प्रस्म लोग महासागरों को उनकी आकार के उनसार बेखसित करें यहाँ पे चार महासागर दिया गया है प्रसान महासागर, Atlantic महासागर, हिंद महासागर और आर्कटिक महासागर इसके लिए चार अपसन दिया गया आप लोग अपसन पढ़ लिजिए यह है आपका प्रसान महासागर है इधर भी और इधर भी इसका इरिया और यह है आपका Atlantic महासागर और इसका जो safe है हिंद महासागर और सबसे छोटा जो है वह आपका आर्ग टिक महासागर है तीज पहले उपस़न है वह सही है आये अगला प्रस्मतो के दिल्ली सल्तनके किस राजवनस ने अधिक्तम समय तक साशन किय है जैसा कि आप लोग जानते हैं कि दिल्ली सल्तनक में जोकुल पांच रा लगभग 94 वर्स तक सासन किया था और बात करतें सबसे कम की तो सबसे कम खिल्जी वंस ने सासन किया था इसको भी आपको नोट कर लिजेगा आयते हैं अगला प्रस्म लोग जानवरों के प्राक्तिक आवास में उनके ब्यवहार के अध्यान को क्या कहा जाता है इसके लिए च इतने मानता प्राप्त राश्टी दल हैं 7,8,6 या 12 तो वर्तमान में भारत में खोल 8 राश्टी दल हैं और राश्टी दल का जो दर्जा है उससे प्राप्त करने कुछ कंडिसन होती हैं जैसे इन्हें चार राजों की लोग सभा या विधान सभा में कुल परसंट का जो है च्छह प्रसत ओट पाना आवस्यक है या फिर कम से कम चार राज़ों में इन्हें राज दल का मनता प्राप्त हो और वर्तमान में कुल आठ दल जो है जो राश्टी दल है इनमें बीजेपी, कांग्रेस, एंसीपी, बीएसपी, भारती कम्यूनिस्ट पार्टी, नेशनल पीप या ब्राप्त नहीं होया इसे आए थे हैं अगला प्रस्म लोग तो कि सेंट्रल एग्मार्क प्रयोक साला कि सहर मिष्थित है नाकपूर, हुणे, भुपाल या इंदाउर तो इसका जुछ्य है अपशन ए नाकपूर मिष्थित है जो इसकी जो जो गुल वत्ता है वह अच अगला प्रस्म लोग, सरदार सरवर परियोजना से निमलिखित में से किस राज को लाम मिलता है, यहां पे चार अपसन दियागे, आप लोग अपसन पढ़ लिजिए, इसका जो सही आंसर है, वो अपसन से सरदार सरवर परियोजना से गुजरात, मदरप्रदेश, महराश्ट और राजस्थान जो है, वो लाभनवित होते हैं, और इस परियोजना से इन राज्यों में पानी और बिजलो की आप उर्ति की जाती है, सरदार सरवर परियोजना जो है, यह नर्मदा नदी पर इस्तित है, तो इसका जो आपसन सी है, वो सही है, आएते हैं अगला प्रस्म बीजय नगर के तुलू बंस की अस्थापना किसके द्वारा की गई, वीर नर्सिंग, पिश्रदेवर राय, हर्यार या सदासिव, तो इसका जो सही आंसर है, वो आपसने, वीर नर्सिंग ने बीजय नगर के तुलू बंस की अस्थापना की थी, और वर्स 1505 में इसने तु तुलुवंस की अस्थापना की थी और किष्ट्र देव राय जो है वह तुलुवंस के ही प्रसीद्स आ सकते हैं आएते हैं अगला प्रसम लोग आधुनिक आवर्साड़ी में कुल कितने समुह और कितने आवर्त हैं इसके लिए 4 अपसन दिया गया आप लोग आपसन पढ़ आधुनिक आवर्साड़ी में कुल 7 आवर्त और 18 समुह है वह सही है और वर्तमान में कुल 118 तत्नों की खोज की जा चुकी है आएते हैं अगला प्रसम लोग गैंडा परियोजना कब शुरू हुई थी 1982, 1980 या 1987 या 1985 में तो इसका जो सही आपसन से 1987 में गैंडा परियोजना की जो है शुरूरवात की गई थी हैं और आवर्साम का जो काजी रंगा नेश्नल पार्व है वह एक सिंग वाले ऻेंडे में के लिए परसिद्ध है या भी और परशेंघ कई बार पूंचा गया है की काजी रंगा शेंडे में की आपसन से कैंडी को जो है सर्वस्रेश्ट वेब सेरीज का प्रशकार मिला है दादा साथ फाल के इंटरनेशनल फिलिफ फेस्टिबल में और वेब सेरीज की स्रेणी में जो है सर्वस्रेश्ट अभिनेतरी का जो अवार्ड मिला है वह अरनेनर वेबसेरिज में कारे करने के लिए रवीनाटंदन को मिला है रव Beckley love our Kingdom को और बैस्ट अभीनेता को जो वाद मिला है वेबसेरिज के स्रंखला में वए The Family गान के लिए इसको आप लोग नोट का लिएगा ए बैस्ट्व एक्रेस बाट passer न देया गया अज पर सिवा जी के सासनकाल में विदेश मंत्री को क्या कहा जाता था सुमंत अमात यह सेनापती उसक जानते हैं एक सीवा जी के सासनकाल में आश्टर प्रधान इनके दरवार में रहते आयते हैं अगला प्रस्म दो, अपरिका की सबसे बड़ी जेल, विक्टोरिया जेल है, इसका विस्तार किस देश में नहीं है, केनिया, तंजानिया, युगांडा या बुरुंडी, तो आप लोग को आसानी समय आ जाए, इसलिए आप मैप का प्रियोग किया गया है, और यह ज सीमा रवांडा से नहीं सपर्स करती है, रवांडा और बुरुंडी की सीमा इससे असपर्स नहीं करती है, तो आसा है आप लोग को इस वीडियो के माध्यम से बहुत कुछ जानने को मिला होगा, वीडियो अगर आपको अच्छा लगए तो आप लाइक कर सकते हैं, चैनल